आज के video में मैं आप लोगों को बोट नेक ब्लाउज की संपूर्ण जानकारी एक ही video में आप लोगों को दूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, आज के video में मैं आप लोगों को एक ही video में बोट नेक की संपूर्ण जानकारी दूंगा, जिसमें कि गले का फैलाव कितना रखना है, गले का डीप कितना रखना है, आर्म होल की कटिंग कैसे करना है और बोट नेक हमको किस तरीके से और कब बनाना चाहिए, ये भी आप लोगों को इस video के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आप लोग मेरे video को पसंद करते हैं या मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसी लेटेस्ट video की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। देखिए दोस्तों, मैंने पहले तो एक पेपर ले लिया हुआ है। मैं इसमें अभी आपको एक, जैसे कि 14 इंच ब्लाउज की लंबाई है और सीना में 36 इंच के अकॉर्डिंग इसको अभी कटिंग करके बताऊंगा। साथ में आप लोगों को बताऊंगा कि कौन से साइज के ब्लाउज में हमको कितने इंच गले का फैलाव रखना है और कितना इंच डीप रखना है, और साथ में आर्म होल की कटिंग भी आप लोगों को करके बताऊंगा। तो देखिए, जैसे कि मैंने बताया हूँ, लंबाई इसकी मैं 14 इंच ले रहा हूँ, यानी कि इसमें एक इंच मैं सिलाई मार्जिन ऐड कर रहा हूँ, यानी कि 15 इंच में मैं इसको ड्रा कर रहा हूँ और इधर भी हम 15 इंच में ड्रा कर लेते हैं। इसे हम स्केल से सीधा खींच लेते हैं। देखिए, मैं आप लोगों को हमेशा कहता हूं कि सीधी लकीर खींचने के लिए आप हमेशा स्केल का ही उपयोग करें, क्योंकि जिस तरीके से आप ब्लाउज की कटिंग करेंगे फिनिशिंग से, उसी तरीके से आप ब्लाउज की स्टिचिंग भी कर पाएंगे। अगर आपकी कटिंग फिनिशिंग से नहीं होगी तो स्वाभाविक है इसकी स्टिचिंग भी आपकी परफेक्ट सफाई से नहीं हो पाएगी। देखिए, जैसे कि मैंने 36 इंच सीना लिया है और मैं बॉडी मेजरमेंट में, देखिए एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, जब भी आप बोट नेक ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो सामने वाले कस्टमर जिसके नाप से आप ब्लाउज बना रहे हैं, उनका अगर ब्लाउज का नाप कपड़े का दिया हुआ है यानी कि सिले का दिया हुआ है और उसमें बोट नेक नहीं बना हुआ है, तो आप कस्टमर से शोल्डर का नाप आप बिल्कुल अवश्य ले लीजिए, तभी आपका बोट नेक ब्लाउज है वो परफेक्ट तरीके से बनेगा। तो जैसे 36 इंच सीना है तो इसमें 15 इंच हमने नाप लिया था शोल्डर का, तो उसमें हमको एक इंच माइनस कर देना है, यानी कि 15 इंच माइनस करने के बाद 14 इंच होगा हमारा। तो 14 इंच में हम इसकी शोल्डर कटिंग करेंगे, क्योंकि गले का जो फैलाव है वो इसमें परफेक्ट आके शोल्डर बैठ जाएगा, यानी कि हम गला जो फैलाव में कटिंग करेंगे ना, वो हमारा एक इंच को एडजस्ट कर लेगा। इस बात का आप ध्यान रखेंगे, यानी कि हमको जब भी शोल्डर का नाप लेना है तो उससे एक इंच कम हमको बोट नेक ब्लाउज में कटिंग करना है। देखिए, मैं अभी आपको बोट नेक ब्लाउज की कटिंग के बारे में बता रहा हूं। ये जो प्रोसेसिंग है ये सिर्फ ओनली बोट नेक ब्लाउज के लिए है, डीप गले में या कॉलर वाले ब्लाउज के लिए नहीं है। अब मैं इसको यहां से सीधा खींच लेता हूं।
अब देखिए 36 इंच सीना है तो मैं इसका आर्म होल की कटिंग कर रहा हूं 7 इंच में। अब आप बोलेंगे कि 7 इंच कुछ बड़ा नहीं हो जाएगा, तो मैं आपको अभी आगे अपने video में बताऊंगा कि 7 इंच हमने इसका आर्म होल क्यों लिया हुआ है। पहले तो हम इसके सीना को ड्रा कर लेते हैं। 36 इंच का एक चौथाई होगा हमारा 9 इंच। ये 9 इंच में मैं ड्रा कर रहा हूं और 1.5 इंच से मैंने मार्जिन ऐड किया हुआ है। अब ऐसी कमर, तो कमर इसका सपोजिंग 28 इंच है, तो 28 इंच का एक चौथाई होगा 7 इंच, 1 इंच बैक में जो डॉट पड़ता है उसके लिए, और 1.5 इंच जैसे कि हमने ऊपर भी लिया था मार्जिन, वैसे हम 1.5 इंच नीचे भी मार्जिन लिए हैं, क्योंकि मार्जिन हमेशा कमर और सीना में एक बराबर इक्वल रहनी चाहिए। इससे क्या होता है दोस्तों, ब्लाउज को बैक साइड यानी कि उल्टे साइड में भी ब्लाउज की फिनिशिंग से बहुत अच्छा दिखता है। तो हमको हमेशा कमर और सीना में एक जैसा मार्जिन लेना है। अब देखिए मैं इसमें आर्म होल की कटिंग करने के लिए एक तिरछी लकीर ऐसा खींच लेता हूं। अब देखिए अब क्या करना है, तो मैं देखिए इस कॉर्नर से यहां से 1 इंच में इसको यहां पर ड्रा कर रहा हूं। ये हमारे दोस्तों सामने पल्ले की गहराई रहेगी। ये इसको जहां पर हमारा 1 इंच आया दोस्तों वहीं पर ये फ्रेंच कर्व आके मिलना चाहिए। तो देखिए कहां पर आ रहा है ये, बिल्कुल आपको इसी तरीके से ही जमा लेना है। उसके बाद आपको ड्रा करना है, ये बिल्कुल ला के इसको मिला दीजिए। ये देखिए ये हमारे सामने पल्ले की गहराई हो गई। अब बैक पोर्शन की गहराई के लिए हम यहीं पर से कॉर्नर से देखिए यहां पर से 1.5 इंच में लेना है। कुछ लोगों को कहना होता है कि यहां पर से ले कि यहां पर से ले, तो देखिए दोस्तों जहां पर से हमारी तिरछी लकीर आई है वहां से भी ले सकते हैं और यहां पर से भी। उसके बाद ये देखिए, क्योंकि मैं इसमें अंदर की ओर से लिया हूं क्योंकि ये इसका बोट नेक ब्लाउज है, इसकी वजह से ये देखिए ये हमारे सामने पल्ले और पीछे पल्ले की गहराई की ड्रा हो चुका है। अब देखिए 36 इंच सीना है तो हमको गले का इसका फैलाव कितना रखना है बोट नेक में। तो देखिए मैं इसमें गले का फैलाव रख रहा हूँ 9 इंच, यानी कि 9 इंच का हाफ होगा हमारा 4.5 इंच। ध्यान रखेंगे आप कि 36 इंच सीना है, इसी की वजह से मैंने इसका फैलाव रखा है 9 इंच। दोस्तों ये बन के हमारा 9.5 इंच में आएगा। ध्यान रखेंगे गले का जो फैलाव है ये 9.5 इंच में आएगा। उसके बाद गले का जो डीप है वो रखेंगे हम 3.5 इंच में। देखिए बोट नेक है इसकी वजह से, और हम इसे एक बॉक्स के रूप में बना लेते हैं जिससे कि गला ड्रा करने में हमें आसानी हो। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि बोट नेक को बोट नेक बोलते क्यों हैं, क्योंकि इसका जो गले का शेप है एक नाव की भांति होता है। आप समझ सकते हैं एक नाव कैसा होता है, वही शेप में हमको गले को कटिंग करना है। तो देखेंगे अगर मैं इसे यहाँ पर ऐसा इसको ड्रा करता हूं तो ये बहुत ही ज्यादा यहाँ पर से गोल हो जाएगा, तो गले का जो शेप है वो हमारा बोट नेक के लुक में नहीं आएगा, क्योंकि मैं पहले बता चुका हूं आपको बोट नेक का मतलब होता है एक नाव की भांति उसका शेप। तो देखिए मैं इसको यहाँ पर से देखिए मैं इसको ऐसा उल्टा ले रहा हूं, ये देखिए जहां पर आपको ऐसा लगे कि बिल्कुल इसका नाव की तरह शेप है वहां पर इसको आप ऐसा रख के आप इसको कटिंग कर लीजिए। तो देखिए मैं इसको, इसका शेप है एक नाव की भांति आ गया है। आपको इसी तरीके से करना है। अगर मैं यहां पर से इसको राउंड लेता हूं तो देखिए ये बहुत ही ज्यादा राउंड हो जाएगा, तो हमको ऐसा नहीं करना है। ध्यान रखेंगे हमको एक बोट की भांति ही यानी कि एक नाव की भांति गले का शेप लेना है। तो देखिए ये तो हमारा पूरा 36 इंच ब्लाउज का पीछे पल्ला ड्रा हो गया है। अब मैं आपको इसको कटिंग कर लेता हूं, उसके बाद बताऊंगा कि हमें आगे कौन से साइज के ब्लाउज में हमको गले का फैलाव और गले का डीप कितना रखना चाहिए। तो चलिए मैं इसको कटिंग कर लेता हूं। इसका जो गले का शेप है बिल्कुल एक बोट की तरह आया हुआ है, यानी कि एक नाव की तरह आया हुआ है। आपको इसी तरीके से ही बोट नेक की कटिंग करना है। देखिए दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आप लोगों के मन में ये सवाल आया होगा कि मैंने इसका आर्म होल 7 इंच क्यों लिया हुआ है। तो देखिए मैं बताना चाहूँगा क्या होता है, जब शोल्डर हमारा बड़ा होता है यानी कि 14 इंच 15 इंच, तो क्या होता है ये जो राउंड जो सर्कल आता है यहाँ पर का, ये हमारा छोटा बनता है। लेकिन सपोजिंग जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं, जैसे ये डीप नेक है और मैंने इसका शोल्डर कम कटिंग किया था, यानी कि इसका शोल्डर मेरा 5.25 इंच यानी कि 10.5 इंच में कटिंग किया था, तो इसका जो राउंड जो शेप है ये बड़ा बना है, गहरा बना है। तो क्या होता है जब शोल्डर हमारा छोटा हो जाता है तो ये जो पोर्शन है राउंड शेप ये हमारा बड़ा बनता है और शोल्डर बड़े शोल्डर में ये जो कर्व है हमारा छोटा बनता है। तो देखिए मैं आपको अभी नाप के दिखाता हूं, ये देखिए ये ये बिल्कुल इसके परफेक्ट इसके बराबर ऐसा आ गया है। आप इसी चीज को अगर समझने वाली बात है, कुछ चीजें क्या होती दोस्तों जो हमको समझना पड़ता है चीजों को खुद में, ये हर चीजें आपको कहीं पर भी यूट्यूब में एक एक चीज को डिटेल से आप बताने में बहुत परेशानी होती है, क्योंकि वीडियो हमारा बहुत छोटा रहता है। अगर बड़ा वीडियो हम बनाएंगे तो आप लोग देखते देखते उसको खुद बोर हो जाएंगे। इसकी वजह से क्या होता है हम हर चीजों को कई बार बता नहीं पाते वीडियो में। तो देखिए मैं फिर से बताऊंगा आपको कि ये देखिए ये हमने यहाँ पर इसका सीना ड्रा किया हुआ है, ये भी 36 इंच ब्लाउज के हिसाब से कटिंग किया हुआ है। तो देखिए मैं इसको यहाँ पर रख रहा हूँ तो देखिए ये बिल्कुल बराबर ही आ रहा है। तो देखिए ध्यान रखेंगे इस चीज को कि हमको शोल्डर के अकॉर्डिंग आर्म होल की हमको कटिंग करना रहता है। तो देखिए ये चीज तो हो गया। अब बोट नेक में आपको समझने वाली सबसे बड़ी चीज क्या होती है, कई बार सब्सक्राइबर हमसे पूछते हैं कि हमको सामने वाला डीप चाहिए और पीछे हमको बोट नेक चाहिए। तो देखिए ये पॉसिबल नहीं है। ये पॉसिबल कब होगा, जब हमारा मटेरियल स्ट्रेचेबल है यानी कि लाइक्रा कपड़ा में है, तब ये चीज पॉसिबल हो सकता है। लेकिन अगर आप बोलेंगे जनरली जो साड़ी के ब्लाउज आते हैं या कॉटन के ब्लाउज आते हैं, उसमें अगर हम बोलेंगे कि सामने हम गला डीप बना लें और पीछे बोट नेक कर ले, तो ये पॉसिबल नहीं हो सकता। इसमें शोल्डर की फिटिंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट नहीं आएगी। जस्ट इसी के अपोजिट हम बोलेंगे कि सामने हमको बोट नेक चाहिए और पीछे गला डीप चाहिए, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। ये कुछ कुछ डिजाइनों में यानी कि जो यहाँ से पिक होकर नीचे में जो डिजाइन बनता है, चाहे यहाँ पर ईट आकार हो, चाहे यहाँ पर ड्रॉप आकार हो, चाहे यहाँ पर ऐसा राउंड शेप बने, उसमें पॉसिबल है। लेकिन उसमें भी हमको ऊपर का जो पोर्शन है उसको यहाँ से पैक रखना पड़ेगा, या फिर हुक या फिर डोरी, तब उसमें गला हमारा स्थिर रहेगा। और देखिए ये तो हमारा बैक पोर्शन है। अब हम इसे रख के सामने का पल्ला कटिंग कर सकते हैं। अब सामने का पल्ला हमको कौन से पैटर्न में कटिंग करना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बोट नेक ब्लाउज में। तो देखिए बोट नेक ब्लाउज आमतौर पे तीन प्रकार से बना जाता है सामने के भाग। एक तो फोर डाट ब्लाउज यानी कि बिना बेल्ट वाला, सेकंड प्रिंसेस कट ये भी बिना बेल्ट वाला, और तीसरा जो है पैडेड यानी कि पफ वाला। कटोरी ब्लाउज में बोट नेक बनाने के बारे में आप बिल्कुल भी भूल के ना सोचें, क्योंकि कटोरी हम बनाएंगे तो यहां पर से ऐसा कटोरी इतना लंबा और चौड़ा आएगा कि पहनने के बाद पल्ला लेने के समय में वो बहुत ही ज्यादा गंदा लगता है। तो इसकी वजह से हमको बोट नेक में तीन प्रकार के ही ब्लाउज हमको बनाने हैं। अब देखिए मैं आपको इसमें गले का फैलाव और गले का जो डीप है वो हमको कितना रखना है कितने साइज तक के ब्लाउज में। तो देखिए 28 इंच से लेके हमको 34 साइज तक गले का जो फैलाव है वो 8 इंच लेना है, और इसका जो डीप है ये 3.5 इंच कॉमन है ये। और वैसी ही 36 साइज से लेके हमको 40 साइज तक इसमें गले का फैलाव हमको 9 इंच रखना है और इसका जो डीप है ये 3.5 इंच ही रखना है। अब 42 इंच से आप ऊपर तक 44, 46 जो भी है यानी कि ऑल बोल लेते हैं इसको, ये ऑल में आप रखना है 9.5 इंच और गले का जो डीप रखना है हमको 4 इंच। ध्यान रखेंगे ये चीज को आप ध्यान रखेंगे कि 28 साइज से लेकर 44 साइज तक हमको गले का जो फैलाव है यानी कि ये फैलाव हमको रखना है 8 इंच।
और जो डीप है उसको साढ़े तीन इंच रखना है। और छत्तीस साइज से लेकर चालीस साइज तक गले का जो फैलाव है उसको नौ इंच रखना है और गले का जो डीप है उसको साढ़े तीन इंच। और फोर्टी टू से ऑल साइज उसको गले का जो फैलाव है साढ़े नौ इंच। और कहीं मान लो आप फोर्टी सिक्स से ऊपर बना रहे हैं तो गले का फैलाव दस इंच भी ले सकते हैं और इसका जो डीप है फोर्टी फोर तक आप चार इंच रखिए। फोर्टी फोर के ऊपर का जो जो होता है उसमें आप साढ़े चार इंच रख सकते हैं, उसके ऊपर नहीं रखेंगे। एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, इसमें जो गला जो होता है डीप, ये आगे और पीछे, जैसे कि इतना जो गला है साढ़े तीन इंच, जैसे छत्तीस इंच में लिया हूँ मैंने, तो आपको सामने गला भी साढ़े तीन इंच बनाना है और पीछे भी साढ़े तीन इंच बनाना है। आप मोस्टली देखेंगे कि बोट नेक जो ब्लाउज होता है वो सामने से गला छोटा ही रहता है, चढ़ा हुआ रहता है गला। एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, अगर बोट नेक आप ब्लाउज बनाते हैं तो ज़्यादा इसमें अच्छा लुक के लिए आप साइड चेन या पीछे हुक भी ले सकते हैं। तो देखिए मैंने आपको एक ही video में बोट नेक ब्लाउज की संपूर्ण जानकारी दे दी है। फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर में भी पूछ सकते हैं, मैं आपके हर सवालों का जवाब दूंगा। और आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो नीचे लाइक का बटन दबा दीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो मिलते हैं अपने किसी ऐसी जानकारी भरी video में, जब तक के लिए take care, thank you for watching, जय हिंद।